Bihar विद्यालय परीक्षा समिति की ओर से आज से मैट्रिक की परीक्षा शुरू हो गई। साढ़े नौ बजे से पहली पारी की exam जो है वो शुरू कर दी गई है। करीबन साढ़े नौ से लेकर बारह पैंतालीस तक पहली पारी की exam होगी, तो वहीं दूसरी पाली की एक पैंतालीस से शुरू होगा, शाम के पाँच बजे तक चलेगा। वहीं बात करें तो कुल जो केंद्र बनाए गए परीक्षा केंद्र, वो पंद्रह हजार पच्चीस केंद्र बनाए गए हैं एग्जामिनेशन के। वहीं छात्रों की संख्या की बात करें, जो विद्यार्थी हैं उनकी संख्या की बात करें तो सोलह लाख अड़तालीस हजार आठ सौ चौरानवे हैं, तो वहीं छात्राएं की संख्या आठ लाख छः हजार सात सौ पाँच है। वहीं छात्रों की संख्या की बात करें तो आठ लाख बयालीस हजार एक सौ नवासी जो फॉर्म भरे हैं छात्र छात्राएं, उनकी हमने संख्या बताई। वहीं गुरुवार से पहली पारी की exam आज से शुरू हो गई, साढ़े नौ बजे से लेकर बारह पैंतालीस तक चलेगा जो पहली पाली है। दूसरी पाली की जो exam है वो एक पैंतालीस से लेकर शाम के पाँच बजे तक होंगे और पंद्रह मिनट तक आरंभिक समय जो प्रश्नों को पढ़ने का समय दिया गया है। वहीं पहली पारी की बात करें और दूसरी पारी की, तो पहली पारी जो है वो शुरू हो गई और दूसरी पाली एक पैंतालीस से होगी, जिसकी तैयारी छात्र छात्राओं ने काफ़ी की है। कोरोना के वक्त लोगों को पढ़ने में काफ़ी समस्याएं हुई, क्योंकि कोचिंग क्लासेस, स्कूल, कई ऐसे संस्थान जो है वो शैक्षिक संस्थान वो बंद पड़े हुए थे, जिसके वजह से अब तो भले खोल दिए गए, लेकिन जो ऑनलाइन क्लासेस किए हैं छात्र छात्राएं उन्हें थोड़ी समस्याएं हो रही हैं। लेकिन एग्जामिनेशन रूम में पहुंचने से पहले जब छात्र छात्राओं से हमने बात की तो उन्होंने कहा कि हमने तैयारी पूरी की है, लेकिन अब exam होने के बाद ही पता चल पाएगा कि छात्र छात्राओं ने कितनी तैयारी की है। आगे की अपडेट्स के लिए आप बने रहें HD News के साथ और देखते रहें HD News.